तो अभी तक आपने सुना कि Meniere's disease बीमारी क्या है, इसके प्रमुख लक्षण क्या है, इसको कैसे डायग्नोस किया जाता है, क्या-क्या इन्वेस्टिगेशंस में जरूरी हैं और Meniere's disease के क्या कारण हो सकते हैं, ये सब हमने अभी तक डिस्कस किया। तो अब बढ़ते हैं इसके इलाज की तरफ। इलाज बेसिकली डिपेंड करता है कि इसका कारण क्या है, पर जैसे मैंने बताया Meniere's disease में ज़्यादातर केस में कारण तो मिलता ही नहीं है। तो ऐसे केस में सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि व्यक्ति को राहत पहुंचाना, कि उसको चक्कर से राहत मिले, उसका जो सुनाई कम हो रहा है वो, वो कम से कम आगे कम हो और उसको कान में सीटी की आवाज़ से राहत मिले और उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ मेंटेन रह सके। तो जो इसमें दवाइयाँ हैं वो प्रमुख इसका इलाज है। वो दवाइयाँ किस उद्देश्य से दी जाती हैं वो आप समझिए। अगर Meniere's disease के पेशेंट को उल्टी आ रही है तो उल्टी की दवाई जैसे Prochlorperazine जो Stemetil के नाम से बिकती है या फिर Ondansetron की है वो दी जा सकती है। चक्कर आने पे उसको कुछ एंटीहिस्टामिनिक जैसे Cinnarize या प्रोहिस्टामिनिक जैसे Betahistine नाम की दवाइयाँ भी दी जा सकती हैं। ये बीमारियाँ कैसे काम करती है उसके लिए सेपरेट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, बट अभी उल्टी की दवाई, चक्कर की दवाई मैंने बताई है। अगर व्यक्ति का सुनाई तेजी से कम हो रहा है, जैसे अचानक कम हुआ है, तो उसमें स्टीरॉयड का रोल है। जो स्टीरॉयड नाम की दवा है वो मुंह से टैबलेट फॉर्म में दी जा सकती है। अगर कोई व्यक्ति मुंह से लेने में असमर्थ है, जैसे उसको शुगर की प्रॉब्लम है, जिसे क्योंकि स्टीरॉयड टैबलेट शुगर बढ़ाती है, तो ऐसे केस में हम कान में स्टीरॉयड का इंजेक्शन लगा के भी उसको दे सकते हैं। स्टीरॉयड लगाने से क्या होता है कि वो उसका जो उसका हियरिंग, जो उसका सुनाई तेजी से कम हो रहा है वो रुक जाता है और एक्यूट अटैक में भी स्टीरॉयड हेल्प करता है। कुछ और तरह की दवाइयाँ हैं जैसे विटामिन, विटामिन डी डेफिशिएंसी, मल्टीविटामिन, वो शायद हेल्प करते हैं। और कुछ और दवाइयाँ हैं जो ब्रेन को हेल्प करते हैं कि वो जो चक्कर आ रहे हैं जिससे इम्बैलेंस पैदा हो रहा है उसको कॉम्पनसेट करे। जैसे एक दवाई है पिरासिटाम जो सेंट्रली एक्टिंग कॉग्निटिव एनहेंसर है, वो भी कई लोग देते हैं। इसके अलावा एक्यूट स्टेज में क्योंकि ये क्योंकि ये बीमारी कान में प्रेशर बढ़ने से है, तो कुछ ऐसी दवाई है जो कान का प्रेशर कम करती है वो दी जाती है। उसमें से एक प्रमुख दवाई है डायमॉक्स, जिसका सॉल्ट है Acetazolamide, काम करती है। बेसिकली डायमॉक्स एक तरीके का वाटर पिल है जो बॉडी से नमक निकालता है। नमक के साथ साथ पोटेशियम भी निकल जाता है, जिसके निकलने से जब दवाई खाते हैं तो हाथ पैरों में टिंगलिंग होती है, तो उसके लिए जरूरी है कि हम पोटेशियम सप्लीमेंटेशन करें, या तो पॉटक्लोर नाम का सॉल्ट से सप्लीमेंट करें, या जो नेचुरली ऑकरिंग फूड में पोटेशियम है जैसे कोकोनट, बनाना और अनार, इन सब के फूड का सेवन करें जिससे पोटेशियम की मात्रा रिच हो जाए और वो व्यक्ति को डायमॉक्स खाने से ये सब सिम्टम ना आए।
सो, बीमारी का इलाज कॉस्ट स्पेसिफिक है। आजकल एक और नई थ्योरी आ रही है कि जैसे हमने एक व्यक्ति को दवाई शुरू की चक्कर की, जैसे हमने उसको स्टार्ट कर दिया बीटा हिस्टिन या जिसके पॉपुलर ट्रेड नेम है वर्टिन या बीटा वर्ट, तो, तो ऐसे केसेस में हम कितनी देर तक ये दें। जो ये बीटा हिस्टिन है ये पाया गया है कि ये जैसे सिनारेजिन मुकाबले इसमें सेडेशन नहीं है बीटा हिस्टिन में, तो व्यक्ति अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ मेंटेन कर सकता है। बहुत हाई डोज में भी ये, ये दवाई सेफ है, बट हम इस दवाई को बहुत लंबे समय तक नहीं चलाते क्योंकि उससे सेंट्रल कॉम्पनसेशन जो व्यक्ति की नेचुरल पावर है उस बैलेंस को, इम्बैलेंस को सहने की और उसे कंपनसेट करने की, वो ख़त्म हो जाती है। बट शॉर्ट टर्म के लिए बीटा हिस्टिन बहुत अच्छी दवाई है। जो लेटेस्ट थ्योरी वो ये कहती है कि आप इसको व्यक्ति को लंबे समय तक दवाई मत दो क्योंकि उससे जो बीमारी का नेचुरल प्रोग्रेशन है वो रुकने वाला नहीं है। बट इंस्टेड आप एपिसोड बाय एपिसोड और उसको ट्रीट करो। और आजकल यही मैंने कॉन्सेप्ट बना दिया है। मेरा उद्देश्य इलाज करने का ये नहीं है कि व्यक्ति मेरे से चिपका रहे और रेगुलर फॉलोअप करे। मैं बिलीव करता हूँ कि उनको मैं एजुकेट करूँ बीमारी के बारे में, उनको डेंजर साइन एंड सिम्टम्स बताऊँ, वो जब ये आए तो वो तुरंत मेरे पास आ जाए। और अगर डेंजर साइन एंड सिम्टम नहीं है और सिंपल उनके रेगुलर एपिसोडिक वर्टिगो अटैक है जिसमें सुनाई उतना ही रह रहा है, तो वो अपने आप भी इसको ट्रीट कर सकते हैं। फटाफट अटैक ट्रीट करने के लिए सिनार्जिन की आजकल डिस्पर्सिबल टैबलेट आ गई है, उल्टी के लिए डिस्पर्सिबल टैबलेट आ गई है, तो नॉर्मली वो अपने पॉकेट में रखें और उसको मुंह में जस्ट क्रश कर ले तो उसी टाइम उनके अटैक मिटिगेट हो सकते हैं। एडिशनली उनको ऐसी जॉब्स नहीं लेनी चाहिए जहाँ पे बहुत उनकी पब्लिक डीलिंग हो या वो किसी दूसरे की लाइफ थ्रेटन कर सकते हैं चक्कर आने में, तो उनकी अपना लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन बहुत ज़रूरी है। और जिन लोगों को हियरिंग लॉस ऑलरेडी काफ़ी हो चुका है, सुनने में दिक्कत आ रही है, उनके लिए भी हियरिंग एड से रिहेबिलिटेट करना बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी है कि जो ये हियरिंग एड लें वो उस समय ना लें जिस टाइम उनकी एक्टिव डिसीज़ हो, क्योंकि ये डिसीज़ फ्लक्चुएटिंग हियरिंग लॉस होता है इसमें। तो जब उनकी डिसीज स्टेबल हो जाए तो वो पक्का हियरिंग एड लें, तो जिससे उनके अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ बेटर बनाने में और सुनने में उनको बहुत हेल्प करे मिलेगी। उम्मीद करता हूँ ये सारी बातें आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आ रही है तो आप लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा और इस चैनल के सभी फ्यूचर अपडेट्स के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन बता, दबा दीजिए। Thank you for watching this video.